Hello everyone, myself doctor Pulkit sharma. तो जैसे कि आपको पता है NEET 2024 के लिए ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू का सीट मैट्रिक्स आपका रिलीज हो चुका है। आपको पता लग चुका है कि कितनी सीटें आपकी वैकेंट है ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू के लिए। आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू और राउंड थ्री के बाद में कितनी सीटें और वैकेंट रह सकती हैं, पिछले साल कितनी सीटें वैकेंट थी और इस बार जो रूल्स में चेंज है, जो इस तरीके से काउंसलिंग चल रही है, उस अकॉर्डिंगली आप राउंड टू और राउंड थ्री के बाद में कितनी सीटें वैकेंट एक्सपेक्ट कर सकते हो, जिससे कि आपको आइडिया लग पाए कि आपको ऑल इंडिया कोटा के राउंड थ्री में बेटर कॉलेज मिलेगा या फिर आपको Stray Round में जाना चाहिए, इसका भी थोड़ा आइडिया आपको लग जाएगा। ठीक है, इस बार जो वैकेंट सीटें हैं राउंड थ्री में और आपके फोर्थ राउंड जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है उसमें पिछले साल की तुलना में ज़्यादा आएंगी या कम आएंगी, उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही अपन बात करेंगे जो आपकी कट ऑफ है उस पर जो नए रूल्स हैं उनका क्या इंपैक्ट हो सकता है, स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बारे में भी थोड़ी सी बात करेंगे। ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू की आपकी क्या कट ऑफ हो सकती है कैटेगरी वाइज, उसके बारे में बात करेंगे। और आपको better college all India quota के राउंड टू में मिलेगा या फिर डायरेक्टली ऑल इंडिया कोटा के राउंड थ्री में मिलेगा, क्या आपकी अप्रोच होनी चाहिए, राउंड टू का कॉलेज आपको रिपोर्ट करना चाहिए जो आपको मिलता है वो, या फिर आपको डायरेक्टली राउंड थ्री में फ्रेश अलॉटमेंट लेना चाहिए। इन सभी पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो को पूरा देखिएगा। ठीक है, सबसे पहले तो आपको पता है ऑल इंडिया कोटा के राउंड वन में जो सीटें ब्लॉक होती हैं वो इसलिए होती है क्योंकि ऑल इंडिया कोटा का राउंड वन फ्री एग्जिट होता है। तो लगभग सिक्स थाउजेंड आपकी सीट्स हैं जो ब्लॉक है। ऑल इंडिया कोटा की गवर्नमेंट एमबीबीएस की सीटों के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें मैं डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की सीट या फिर बीएससी नर्सिंग या बीडीएस की सीटें काउंट नहीं कर रहा, जो सिर्फ गवर्नमेंट एमबीबीएस की सीट्स हैं उनके बारे में मैं बता रहा हूँ। तो लगभग 6000 सीटें आपकी ब्लॉक है। 6000 ऐसी सीटें थी जिन पे बच्चों ने अलॉटमेंट लिए पर उन पे ज्वाइनिंग नहीं करी, ठीक है, क्योंकि उनको स्टेट कोटा में जाना था या फर्दर डायरेक्टली सेकंड राउंड में उनको अलॉटमेंट चाहिए था, इस वजह से उन्होंने रिपोर्ट नहीं करा। अब देखो ऑल इंडिया कोटा के राउंड वन और ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू में क्या डिफरेंस है। अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ एक मेजर डिफरेंस है, यहाँ पे आपकी सिक्योरिटी अमाउंट फोरफिट हो जाती है। यहाँ पे सिर्फ आपका सिक्योरिटी अमाउंट आपकी फोरफिट होती है, कोई भी एलिजिबिलिटी पे आपके फर्क नहीं पड़ता कि आप जो अलॉटेड कॉलेज है उसको ज्वाइन नहीं करते हो तो काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे। ऑल इंडिया कोटा के थर्ड राउंड में आप पार्टिसिपेट कर पाओगे फ्रेश रजिस्ट्रेशन के साथ। जिसके पास में स्टेट कोटा के राउंड वन में सीट्स है वो भी ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू में अननेसेसरी चॉइस फिल करते हैं, वो अपने चांस के लिए ट्राई करते हैं, क्योंकि एक मेंटेलिटी होती है जहाँ पे आपको दोनों हाथों में लड्डू चाहिए, जहाँ पे आप ऑप्शन सेलेक्ट कर पाओ लास्ट में कि आपको बेटर कॉलेज कौन सा लग रहा है, जिससे कि आपको एक सात दिन का समय मिले रिपोर्टिंग का ऑल इंडिया कोटा के अंदर एक बार अलॉटमेंट हो जाए तो मोस्ट प्रोबेबली आप उस कॉलेज को ज्वाइन नहीं करोगे, अपने स्टेट में ही कंटिन्यू करोगे। पर फिर भी एक मेंटेलिटी इस तरीके की होती है कि जब इतने साल तैयारी करी है, इतना पैसा आपने कोचिंग में लगा दिया, तो एक सीट अलॉट करा के अगर आप उसको छोड़ भी देते हो तो फाइव थाउजेंड या टेन थाउजेंड सिक्योरिटी अमाउंट है, सिर्फ वही फोरफिट हो रही है। तो इस मेंटेलिटी की वजह से सबसे ज़्यादा सीट ब्लॉक होती है ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू में। एग्जाम्पल के थ्रू अगर मैं बताऊं, अगर कोई स्टूडेंट Rajasthan से बिलोंग करता है तो Rajasthan के राउंड वन में उसके पास कोई सीट है, जैसे मान लीजिए उसके पास में पाली मेडिकल कॉलेज में कोई सीट है, ठीक है। फिर ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू में वो चॉइस फिल करता है, मान लीजिए उसको सीकर मिल जाता है, फिर उसको लगता है कि उसका बेटर अपग्रेडेशन स्टेट कोटा के थ्रू ही होगा, क्योंकि स्टेट कोटा में 85% सीट्स हैं, वो सिर्फ Rajasthan के बच्चों के लिए रिजर्व है, कंपटीशन सिर्फ Rajasthan के बच्चों से। ऑल इंडिया कोटा में पूरे 15% सीटें ही हैं, इसके अलावा आपका कंपटीशन पूरे इंडिया के बच्चों से है, तो ऐसे में वो स्टेट में ही कंटिन्यू करता है और अपनी जो पाली की सीट को अपग्रेड करा लेता है, क्योंकि वहाँ पे कोटा के चांसेस है। तो ऐसे में उसको कोटा मेडिकल कॉलेज वहाँ पे मिल सकता है। तो इसकी वजह से ये जो सीकर की कॉलेज की सीट है ये आपकी ब्लॉक हो गई, उस स्पेसिफिक स्टूडेंट का कुछ नहीं गया, सिर्फ टेन थाउजेंड सिक्योरिटी अमाउंट का नुकसान हुआ, ठीक है। बाकी आपकी ये जो सीट है वो ब्लॉक हो गई सीकर की, ये फिर राउंड थ्री में जाएगी। ऐसे में आपकी काफ़ी ज़्यादा सीटें ब्लॉक हो सकती है राउंड टू के बाद में भी, और हर साल ऐसी सीटें ब्लॉक होती हैं। जो स्टूडेंट राउंड वन में स्टेट में कॉलेज ले चुके हैं, ज़्यादातर स्टूडेंट वही सीटें ब्लॉक करते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको बाद में आइडिया होता है कि स्टेट में बेटर कॉलेज के अपग्रेडेशन के चांसेस है। इसके अलावा जो सबसे बड़ा फैक्टर है ना वो साइकोलॉजिकल फैक्टर है। यहाँ पे जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो साइकोलॉजिकल फैक्टर ही है। आप काउंसलिंग के रूल्स को चेंज कर लो, काउंसलिंग की डेट्स को चेंज कर लो, काउंसलिंग में सिक्योरिटी अमाउंट को बढ़ा दो, पर जो कुछ चीज़ें हैं वो हर साल सेम रहने वाली है। सबसे बड़ा चीज़ है फोमो। फोमो इस तरीके का कि आपको राउंड वन में स्टेट में अच्छा कॉलेज मिल चुका है, आपको पता है कहीं ना कहीं आपको स्टेट में कॉलेज लेना है, वहीं कंटिन्यू करना है, पर आपको ऐसे लगता है कि बाकी के सब लोग ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू और राउंड थ्री में चॉइस फिल कर रहे हैं, मैं क्यों नहीं फिल कर रहा। तो ऐसे में आपको लगता है कि सिर्फ फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड ही तो जाएंगे सिक्योरिटी अमाउंट, क्या पता कोई बेहतर कॉलेज मिल जाए, जबकि आपको अंदर पता है कि सिर्फ आपको स्टेट में ही रहना है, स्टेट कोटा के थ्रू ही कंटिन्यू करना है। तो ऐसे में स्टूडेंट अननेसेसरी कॉलेज अलॉट करवा लेते हैं और उसके बाद में उस कॉलेज को छोड़ देते हैं। इस तरीके से ऑल इंडिया कोटा में सीटें ब्लॉक होती हैं और हर साल ये चीज़ें सेम रहने वाली है, इस साल भी ऐसी चीज़ें होंगी। इसके अलावा दोनों हाथों में लड्डू रखने की आदत, जैसे कि आपको दो जगह अलॉटमेंट ले लो, स्टेट में भी अलॉटमेंट ले लो, ऑल इंडिया कोटा में भी अलॉटमेंट ले लो, फिर लास्ट टाइम पे डिसाइड करो। ये ऑप्शन आप अपने पास चाहते हो, ज़्यादातर स्टूडेंट ऐसा ऑप्शन चाहते हैं और उनकी गलती भी नहीं है, क्योंकि एमसीसी ने ऐसा ऑप्शन उनको दे रखा है कि आप फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड ही आपकी सिक्योरिटी अमाउंट फोरफिट होगी, दोनों जगह आप अपने ऑप्शन ट्राई कर सकते हो। तो ऐसे में लास्ट टाइम तक उनको डिसीजन का समय मिल पाए, ऐसे में वो दो जगह सीट अलॉट करा लेते हैं, जिसकी वजह से भी सीट ब्लॉकिंग होती है। ये भी एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल फैक्टर है। इसके अलावा कुछ बच्चे बेटर कॉलेज देखना चाहते हैं ऑल इंडिया कोटा में, पर उनको पता है उनको स्टेट में ही कंटिन्यू करना है। देखो एक मेंटेलिटी होती है, आप बेटर कॉलेज फिल करते हो ना तो आपकी मेंटेलिटी होती है, डोपामिन सिक्रेट होता है कि यार मेरे को अच्छा कॉलेज चाहिए, पर एक्चुअल में जब उसमें रिपोर्टिंग करने जाते हो, एडमिशन करने जाते हो, फिर आपके दिमाग में आता है वहाँ पे साढ़े पाँच साल रहना है। तो ऐसे में लास्ट मोमेंट पे काफ़ी सारे बच्चे पीछे हट जाते हैं ऑल इंडिया कोटा में जाने से, चाहे बेहतर कॉलेज ही क्यों ना मिला हो ऑल इंडिया कोटा में। तो एक साइकोलॉजिकल फैक्टर ये भी है कि आप अलॉटमेंट लेने तक तो, क्योंकि आपको कुछ सोचना नहीं है कौन सा कॉलेज मिलेगा, वो तो बाद की बात है, चॉइस फिलिंग तक तो सिर्फ आप सोचते हो बेटर कॉलेज मिल जाए ऑल इंडिया कोटा में, पर फिर आपको लगता है कि होम स्टेट के काफ़ी बेनिफिट्स हैं, अपने घर के पास रहने के काफ़ी बेनिफिट्स हैं, वो लास्ट मोमेंट पे स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है तो वो अपने ऑल इंडिया कोटा की सीट छोड़ देते हैं, वो आपकी फर्दर राउंड थ्री और राउंड फोर में चले जाती है। इसकी वजह से बहुत सीट ब्लॉकिंग हर साल देखने को मिलती है। अब इसमें देखो आप कितने ही रूल्स में चेंज कर दो, ये साइकोलॉजी आप चेंज नहीं कर पाओगे अनलेस अनटिल बहुत स्ट्रिक्ट रूल ऐसे ना बन जाए कि आपके फर्दर राउंड में एलिजिबिलिटी ही कैंसिल हो जाएगी, राउंड थ्री में पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाओगे। अगर राउंड टू में मिला हुआ कॉलेज अगर आपने ज्वाइन नहीं करा तो राउंड थ्री में काउंसलिंग से ही बाहर कर दिए जाओगे। जब तक ये वाले रूल्स नहीं लगेंगे तब तक इस तरीके की सीट ब्लॉकिंग आपकी होती रहेगी। और राउंड थ्री में भी सीट ब्लॉकिंग होती है ऑल इंडिया कोटा में, क्योंकि आपके पास में स्टेट का ऑप्शन है। जिन बच्चों के पास स्टेट के सेकंड राउंड में सीट है, फिर स्टेट के थर्ड राउंड में उनको सीट मिल सकती है, वो अननेसेसरी सीट ब्लॉकिंग करते हैं। वो एक बार ऑप्शन देखना चाहते हैं कि ऑल इंडिया के थर्ड राउंड में क्या मिल रहा है, क्योंकि नुकसान तो अगेन वही है ना, फाइव थाउजेंड या टेन थाउजेंड का, जो कि सबके लिए अफोर्डेबल है। तो ऐसे में वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा संख्या में सीट ब्लॉकिंग होती है। फिर आपकी Stray Round में सीटें जाती है जिसमें कि डिजर्विंग कैंडिडेट्स को अच्छी कॉलेज नहीं मिल पाती, उनको तो अपने ऑल इंडिया कोटा के थर्ड राउंड में ही सीट लेनी है, मजबूरी है उनकी। और जो बच्चे थोड़ा सा रिस्क उठा लेते हैं उनको रिवॉर्ड मिलने की संभावना रहती है। अगेन देखो, वो अभी मत पूछने शुरू हो जाना कि हम सब Stray में चले जाएं क्या, वो थोड़ा रिस्की और रिवॉर्डिंग दोनों तरीके का राउंड है, वहाँ पे रिस्क भी है रिवॉर्ड भी है, ठीक है। तो ऐसे में काफ़ी सारे बच्चों को जो डिजर्व नहीं करते अपनी रैंक के हिसाब से अच्छे कॉलेज, उनको भी काफ़ी अच्छे कॉलेज मिल जाते हैं। इसके अलावा जो अगला फैक्टर है वो स्टेट कोटा में भी बच्चों को कॉलेज लेना है, और इसके अलावा ऑल इंडिया कोटा के थ्रू भी अपने स्टेट कोटा में ही कॉलेज लेना है। अपने स्टेट के अंदर वो दो सीटें ले लेते हैं, जैसे मैंने एग्जाम्पल बताया पाली, सीकर और कोटा। इस तरीके से एक स्टूडेंट तीन जगह अपने स्टेट के अंदर सीट ले सकता है, स्टेट के दो राउंड के थ्रू और ऑल इंडिया कोटा के सेकेंड राउंड के थ्रू। तो ऐसे में काफ़ी संख्या में सीट ब्लॉक रहेंगी आपके ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा के सेकेंड राउंड तक। फिर धीरे धीरे आपकी सीटों की संख्या कम होती जाती है। आप देख लीजिए ना, पिछले साल आपके फर्स्ट राउंड में लगभग दस हज़ार सीटें थी, सेकेंड राउंड में आपकी बची आपकी बासठ सौ के आसपास सीटें, फिर थर्ड राउंड में ढाई हज़ार के आसपास सीटें, फिर स्ट्रे वैकेंसी राउंड में आपकी नौ सौ के आसपास सीटें। तो जैसे जैसे आप फर्दर राउंड्स में जाओगे वैसे वैसे आपकी सीटें थोड़ा ब्लॉक होना कम शुरू हो जाएंगी, क्योंकि स्टूडेंट फाइनल एडमिशन अपना लेते जाते हैं, क्योंकि at the end of counselling उनको एक ही जगह एडमिशन लेना है, दो जगह वो जा नहीं सकते, और थर्ड राउंड के बाद में तो फिर कहीं भी नहीं जा सकते अगर उन्होंने अलॉटमेंट भी ले लिया है तो। तो इस तरीके की सिचुएशन उनकी होती है। तो ऐसे में स्टार्टिंग के जो इनिशियल राउंड है, राउंड वन और राउंड टू, इनमें काफ़ी ज़्यादा संख्या में सीट ब्लॉकिंग आपको देखने को मिलती है। और ये जो साइकोलॉजिकल फैक्टर है इनको कोई चेंज नहीं कर सकता जब तक कोई स्ट्रिक्ट रूल नहीं आ जाएंगे। हर फैक्टर के बारे में मैंने आपको बता दिया, यूपी के फैक्टर के बारे में मैंने आपको बताया, काफ़ी पीछे तक कॉलेजेस मिले हैं, ट्वेंटी फोर थाउजेंड रैंक तक लगभग कॉलेजेस मिल चुके हैं, जिसकी वजह से यूपी के बच्चे ऑल इंडिया कोटा में नहीं जाएंगे। लाइव सेशन में अपन हर बार काफ़ी डिस्कस करते हैं। Rajasthan के फैक्टर के बारे में मैंने आपको बता दिया, सिक्योरिटी अमाउंट भी फिफ्टी थाउजेंड है, तो काफ़ी सारे बच्चे उसको फोरफिट ना करवा के अपनी ऑल इंडिया कोटा की सिक्योरिटी अमाउंट ही फोरफिट करवा लेंगे, जो कि टेन थाउजेंड ही है। उस वाले फैक्टर के बारे में बता दिया। इसके अलावा दिल्ली में भी काफ़ी सीटें ब्लॉक हैं, तो दिल्ली में भी बच्चे अभी ऑल इंडिया कोटा में कहीं ना कहीं सीट लेना चाह रहे हैं। बाद में उनको अगर दिल्ली में सीट मिल जाती है तो फिर वो दिल्ली में कंटिन्यू करेंगे, ऑल इंडिया कोटा की सीट छोड़ देंगे, फिर उनकी ऑल इंडिया कोटा की सीट फर्दर राउंड थ्री या फिर स्ट्रे वैकेंसी राउंड में चले जाएगी। बिहार के फैक्टर के बारे में भी मैंने डिस्कस करा है, बिहार के फैक्टर में भी मैंने बताया इस बार बिहार का रिजल्ट ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू के रिजल्ट से पहले आ रहा है, बिहार के राउंड टू का रिजल्ट। तो ऐसे में बिहार के बच्चों ने ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा दोनों में चॉइस फिल कर दिए, तो अगेन वो कंटिन्यू तो करेंगे अपने स्टेट कोटा के थ्रू। जब वो ऑल इंडिया कोटा की सीट नहीं लेंगे तो अगेन वो आपकी ऑल इंडिया कोटा की सीट ब्लॉक होगी। ये सभी फैक्टर्स के बारे में जिनकी कट ऑफ ज़्यादा है उन सभी स्टेट्स के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। इसके अलावा हरियाणा भी स्टेट है जहाँ पे कट ऑफ ज़्यादा है, वहाँ पे भी काफ़ी सारे बच्चे ऑल इंडिया कोटा में सीटें लेंगे, फिर उनको स्टेट कोटा में यदि मिल जाता है तो फिर वो स्टेट में कंटिन्यू कर लेंगे, उनकी जो सीटें बची हुई है ऑल इंडिया कोटा की वो आगे फर्दर राउंड्स में चली जाएंगी। तो इस तरीके के काफ़ी सारे स्टेट्स हैं, स्पेशली वो स्टेट जिनकी ऑल इंडिया कोटा से ज़्यादा कट ऑफ है वहाँ पे सीट ब्लॉकिंग थोड़ी ज़्यादा होती है उन स्टेट्स की वजह से, क्योंकि उनके पास ऑप्शन होता है कि उनको ऑल इंडिया कोटा में भी सीट मिल सकती है, स्टेट कोटा में भी सीट मिल सकती है, और लगभग सिमिलर सी सीटें उनको मिल रही होती है। ऑल इंडिया कोटा में जो उनको सीट मिल रही होती है कभी कभी वो बेटर कॉलेजेस मिल रहे होते हैं उनको स्टेट कोटा से, पर उनकी पहली प्रायोरिटी हर किसी की होती है स्टेट कोटा में कोई कॉलेज मिल जाए, और दूसरा आपको ऑल इंडिया कोटा में जब बेटर कॉलेजेस मिल रहे हैं तो आप वहाँ पे भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हो। ऐसे में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सीटें ब्लॉक हो जाती हैं इन वजह की वजह से। तो मैंने आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताई, काफ़ी सारी चीज़ें अपन लाइव सेशन में भी डिस्कस करते हैं, तो आपको थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा किस तरीके से आपको सीटें ब्लॉक हो सकती हैं। देखो ऑल इंडिया कोटा की चॉइस फिलिंग हर कोई करता है, जिसको स्टेट के राउंड वन में कॉलेज मिल गया उसको भी ये उम्मीद रहती है कि मेरे को ऑल इंडिया कोटा में क्या पता बेटर कॉलेज मिल जाए, चाहे ऑल इंडिया कोटा के थ्रू स्टेट में मिल जाए, पर मेरे को क्या पता बेटर कॉलेज मिल जाए। तो ऐसे में हर कोई स्टूडेंट चॉइस फिलिंग करता है। फिर ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू का रिजल्ट आएगा और उसके बाद में स्टेट कोटा का रिजल्ट आएगा, तो काफ़ी सारे बच्चे क्या है कि ऑल इंडिया कोटा से रिज़ाइन करके अपने स्टेट के राउंड टू में एडमिशन ले लेंगे। तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा सीटें आपकी ऑल इंडिया कोटा के राउंड थ्री में आएंगी फिर, ठीक है। राउंड थ्री में आपकी दो तरीके से सीटें आती हैं, एक तो ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू में जिन बच्चों ने ज्वाइन नहीं करा अलॉटमेंट के बाद में उनकी सीटें आती हैं, और ऑल इंडिया कोटा के बाद में आपके स्टेट के राउंड टू के रिजल्ट्स आएंगे, उसके बाद में ऑल इंडिया कोटा की रेजिग्नेशन की विंडो ओपन होगी। वो रेजिग्नेशन की विंडो ओपन होने के बाद में काफ़ी सारे बच्चे अपने डॉक्यूमेंट्स निकलवा के ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू के कॉलेज से अपने स्टेट के राउंड टू में जो उनको कॉलेज अलॉट हुआ है वहाँ पे लेके जाएंगे। तो ऐसे में वहाँ पे भी आपकी काफ़ी सीटें वैकेंट होने की संभावना होगी। इस तरीके से आपकी काफ़ी ज़्यादा संख्या में सीटें वैकेंट होने की संभावना होगी। लास्ट ईयर जैसे कि मैंने आपको बताया ढाई हज़ार सीटें आई थी ऑल इंडिया कोटा के राउंड थ्री में। इस बार भी लगभग आपकी मोर और लेस ढाई हज़ार सीटें आ सकती हैं, क्योंकि आप किसी का माइंड सेट चेंज नहीं कर सकते, आप रूल्स चेंज कर सकते हो, सिक्योरिटी अमाउंट थोड़ा बढ़ा सकते हो, क्योंकि जो बच्चा कोचिंग करके दो तीन साल लाखों रुपए कोचिंग में लगा रहा है तो उसके पास एक ऑप्शन ज़्यादा रखने के लिए वो ten thousand five thousand security amount forfeit होने से उसको डर नहीं लगेगा। तो ऐसे में कोई बिल्कुल भी स्ट्रिक्ट रूल ये है नहीं, तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा सीटें इसीलिए ब्लॉक होती हैं ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू के बाद भी।
ठीक है, लास्ट ईयर जैसे मैं आपको बताऊं स्ट्रे वैकेंसी राउंड में 900 सीटें आई थी, इस बार थोड़ा सा कम आएंगी। एग्जैक्टली नंबर मैं आपको फर्दर राउंड जैसे जैसे होंगे उसके बाद में डिटेल एनालिसिस करके बता पाऊंगा, अभी बता पाना थोड़ा मुश्किल है। पर ये मान के चलिए पिछले साल की तुलना में थोड़ी कम आएंगी, क्योंकि पिछले साल बिहार की काउंसलिंग भी थोड़ा डिले हो गई थी, तो बच्चों ने डर की वजह से जो बिहार के थे उन्होंने ऑल इंडिया कोटा में अननेसेसरी अलॉटमेंट्स भी ले लिए थे ऑल इंडिया कोटा के थर्ड राउंड में। फिर उन्होंने अपने स्टेट में कंटिन्यू करा था क्योंकि उनको लग रहा था कि स्टेट में तो मिल ही जाएगा, तो काफ़ी ज़्यादा संख्या में सीटें वहाँ पे ब्लॉक हो गई थी। फिर राउंड फोर स्ट्रे वैकेंसी राउंड में चले गई थी। इस बार शायद 900 से कम सीटें रहेंगी, कितनी रहेंगी वो मैं आपको फर्दर बता दूंगा। अब अपना ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू का कट ऑफ क्या रह सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। इससे पहले अगर आपको काउंसलिंग में किसी भी तरीके की दिक्कत आ रही है तो आप personalised counselling program ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे ज्वाइन करना है, ज्वाइन करने के लिए एक बात याद रखिए, सिर्फ आपको इस Whatsapp नंबर पर मैसेज करना है, कॉल मत करिएगा, Whatsapp नंबर पे आपको मैसेज करना है। कौन कौन से फीचर्स आपको मिल जाएंगे जो एट दिस टाइम आपकी काउंसलिंग में बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आपको प्रेफरेंस लिस्ट मिल जाएगी ऑल इंडिया कोटा की, स्टेट कोटा की प्रेफरेंस लिस्ट मिल जाएगी। इसके अलावा आपको डिसीजन मेकिंग में मदद मिल जाएगी, कहाँ पे कॉलेज लेना है, किस राउंड में लेना है, कहाँ पे आपको कॉलेज को छोड़ना है, कहाँ पे आपको नेक्स्ट राउंड में जाना है, स्टेट में बेटर मिलेगा, ऑल इंडिया में बेटर मिलेगा। इसके अलावा आपको Whatsapp असिस्टेंस मिल जाएगी, बाकी फीचर्स आपको ये जो है मेंशन वो भी मिल जाएंगे। ठीक है, जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ वगैरह वो मिल जाएंगे। इसके अलावा प्लान टू आप ज्वाइन करते हो तो प्लान टू में आपको ये प्लान वन के फीचर्स के साथ में कॉलिंग असिस्टेंस भी मिल जाएगी। फाइनल राउंड ऑफ काउंसलिंग तक कॉल पे आपकी डायरेक्टली मेरे से ही बात होगी। कैसे ज्वाइन करना है, इस नंबर पे आपको Whatsapp पे मैसेज करना है, याद रखिएगा, कॉल मत करिएगा। कॉलिंग असिस्टेंस के लिए आपको दूसरा नंबर प्रोवाइड कराया जाएगा, पर स्टार्टिंग में आपको कम्युनिकेशन इसी Whatsapp नंबर पर करना होगा। ठीक है, अब अपन बात करते हैं ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू का Expected Cutoff क्या रह सकता है। तो यूआर कैटेगरी में आप मान के चलिए साढ़े बाईस हज़ार से तेईस हज़ार तक रह सकता है, क्योंकि यहाँ पे सीट ब्लॉकिंग होगी। आप चाह के भी यहाँ पे सीट ब्लॉकिंग नहीं रोक सकते क्योंकि रूल्स बहुत ही फ्लेक्सिबल है। सिर्फ सिक्योरिटी अमाउंट फोरफिट होगी और कुछ भी नहीं होगा। तो आप साढ़े बाईस हज़ार से तेईस हज़ार रैंक तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको यूआर कैटेगरी में राउंड टू में ऑल इंडिया कोटा में गवर्नमेंट एमबीबीएस की सीट मिल जाएगी। ओबीसी की अगर मैं बात करूँ तो twenty two thousand seven hundred से twenty three thousand two hundred तक मिलने की संभावना है। ईडब्ल्यूएस की बात करूँ तो साढ़े छब्बीस हज़ार से सत्ताईस हज़ार तक मिलने की संभावना है। एससी कैटेगरी में लगभग एक लाख पच्चीस हज़ार तक मिलने की संभावना है और एसटी कैटेगरी में लगभग एक लाख पचपन हज़ार तक मिलने की संभावना है। ये राउंड टू का कट ऑफ है। अगेन एसटी एससी में काफ़ी डिप आपको देखने को मिलता है राउंड टू से राउंड थ्री में भी। डिपेंड करता है कितने बच्चे आपके किस स्टेट की कितनी कट ऑफ गई है, किस तरीके की आपके ऑल इंडिया कोटा में भीड़ बची हुई है, वो उन सब चीज़ों पे भी डिपेंड करता है। तो एस सी एस टी का थोड़ा सा प्रेडिक्ट करना और मुश्किल हो जाता है, पर आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो राउंड टू में लगभग इतना कट ऑफ आपका रह सकता है। अब आपको ऑल इंडिया कोटा के राउंड टू में बेटर कॉलेज मिलेंगे, राउंड थ्री में डायरेक्टली जाके मिलेंगे। क्या आपको करना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर देखो आपको टॉप के कॉलेजेस लेने हैं, जैसे मैंने राउंड वन में आपको बताया था, अगर आपको एम्स लेना है या फिर दिल्ली के कॉलेज लेने हैं तो राउंड वन में आप रिपोर्ट कर दो, क्योंकि इन कॉलेजेस में सीटें कम खाली रहती हैं। जैसे कि आपने देखा होगा राउंड टू का सीट मैट्रिक्स है, उसके बाद आपने देख भी लिया होगा। तो अगर आपको टॉप का कोई कॉलेज चाहिए या फिर आपको मिल रहा है तो आप उसमें डेफिनेटली ज्वाइन करो, उसमें रिपोर्ट कर दो।
अगर आपको लोअर कॉलेजेस मिल रहे हैं तो आप उसको छोड़ भी सकते हो, क्योंकि राउंड थ्री में वो कॉलेज लगभग जो आपको मिल रहा है उससे बेटर कॉलेज या सेम कॉलेज आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। पर फॉर द सेफ ऑप्शन आप सिक्योरिटी के लिए, अगर आपके ड्रॉप ज़्यादा हैं, आगे आपको रिस्की लग रहा है कि राउंड थ्री में डायरेक्टली मिले ना मिले, क्या पता कट ऑफ पॉइंट वन परसेंट ज़्यादा चले जाए राउंड टू से राउंड थ्री का, तो ऐसे में आपके सेफ ऑप्शन के लिए ये रहेगा कि आप उस कॉलेज में रिपोर्ट कर दो और फिर आप अपग्रेडेशन का ऑप्शन ले लो और फिर आप कॉलेज को अपग्रेड करा लो। तो इस तरीके से आपको अप्रोच रखनी है। बाकी आपके जो भी डाउट है आप इस नंबर पे Whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं काउंसलिंग प्रोग्राम के लिए। टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का नाम NEET INFO है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है। और जो भी लाइव सेशन मैं लेता हूँ वो लाइव सेशन को आप अटेंड करिएगा, जिससे कि आपके मोस्ट ऑफ कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे। Thanks for watching the video. मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। बाय।